तो दोस्तों, जब Stock Market पीक पे होता है या बुलरन पे होता है तो IPO की बाढ़ आई होती है। एक के बाद एक नए IPO आते हैं और वो काफ़ी अच्छा खासा ओवर Subscribe भी हो जाते हैं और लिस्टिंग पे प्रॉफिट भी हो जाता है। लिस्टिंग पे थोड़े पैसे भी बन जाते हैं। अपने IPO बैंड प्राइस से थोड़ा ऊपर लिस्ट होता है और थोड़े पैसे भी बन जाते हैं, लेकिन जब मार्केट थोड़ा साइडवे डायरेक्शन में आता है मतलब छः महीने बाद लिस्टिंग के या साल बाद बाद जब मार्केट थोड़ा क्रैक करता है तो हम देखते हैं कि वो IPO काफ़ी ज़्यादा नीचे आ गया अपने IPO प्राइस से या अपने पीक प्राइस से, वो काफ़ी ज़्यादा क्रैक कर जाता है और वो बड़ी मुश्किल से रिकवर करता है। रिकवर कई बार होती है, उसके अंदर कई बार नहीं होती है और वो नेगेटिव रिटर्न देता है अपने IPO प्राइस से भी। तो इस चीज़ से कैसे बचा जाए, ये मैं न्यू बिजनेस के लिए वीडियो बना रहा हूँ, उनको समझाने के लिए बना रहा हूँ कि अभी IPO आए हुए हैं तो आप अगर IPO में अप्लाई कर रहे हैं, लिस्टिंग पे प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट लेके निकल जाइए, बाहर निकल जाइए, बुक कर लीजिए प्रॉफिट और दोबारा मुड़ के उस स्टॉक की तरफ मत देखिए। आपको मुनाफा हुआ अच्छी बात है, लेकिन प्रॉफिट बुक कर लीजिए। मैंने ऐसा देखा है, मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है अगर आई साल भर के अंदर 12 या 15 IPO आए तो उसमें से दो या तीन ऐसे थे जिन्होंने आने वाले समय में फ्यूचर में दो तीन साल, पाँच साल, दस साल में मल्टी मल्टी बैगर का रिटर्न दिया, लेकिन बाकियों ने इतना अच्छा परफॉर्म करके नहीं दिया। तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है ताकि आपसे वो गलती ना हो, आप ट्रैप ना हो, आप फंसे ना, आपका नुकसान ना हो। मेरा मकसद यही है कि जो न्यू बिजनेस है उसको मोटिवेट करना, समझाना, उसको ये बताना कि जो गलती हम कर चुके हैं वो गलती आपसे ना हो। 2010 में मैं मार्केट में 2009 से हूँ, 2010, 2011, 12 में काफ़ी सारे IPO ऐसे आए थे जिन्होंने लिस्टिंग पे काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दिया था, लेकिन उसके बाद आज की डेट में वो अपने IPO प्राइस से कोई 70% नीचे, कोई 50% नीचे, कोई 40% नीचे चल रहा है। तो आप क्या कीजिए जिससे आपको नुकसान ना हो। आप कोई भी IPO में अप्लाई करते हैं, लिस्टिंग पे प्रॉफिट होता है, ठीक है, अगर आप उसको रखना चाहते हैं तो आप उसका बिजनेस मॉडल देखिए, क्या कंपनी का बिजनेस आगे भी ग्रो कर सकता है, कंपनी के एक्सपेंशन के क्या प्लान है, ये मैं पुराने वीडियोस में कह चुका हूँ। कंपनी कैपेक्स कितना कर रही है, कंपनी के प्रमोटर कैसे हैं, वो डिविडेंड देते हैं, बोनस देते हैं या नहीं, राइट इश्यू वगैरह लेके आते हैं नहीं, मतलब इन्वेस्टर का ध्यान रखते हैं या नहीं, किस टाइप के प्रमोटर हैं, फ्रेंडली विद इन्वेस्टर हैं या नहीं, आप इन बातों का ध्यान रखिए। आप चेक कीजिए, उसके क्वार्टर रिजल्ट चेक कीजिए, एनुअल रिजल्ट चेक कीजिए, उसमें ग्रोथ आ रही है या नहीं, आप ये सब देखिए। आप देखिए उसके अंदर की, उसके अंदर म्यूचुअल फंड वाले या इंस्टीट्यूशन या फॉरेन इन्वेस्टर किस, कितना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्या उनका इंटरेस्ट है स्टॉक में नहीं है, आप शेयर होल्डर पैटर्न को ट्रैक कीजिए। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि मेन मेन आप चीज़ ये देखिए, कंपनी के रिजल्ट कैसे आ रहे हैं, ग्रोथ कैसी आ रही है बैलेंस शीट के अंदर, और कंपनी का मैनेजमेंट कैसा है, क्या वो गड़बड़ तो नहीं कर रहा कुछ। तो अगर ये सब चीज़ें आप ट्रैक करते हैं, आप ये सब चीज़ों को देखते हैं, इसके बाद फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं कि ये मुझे स्टॉक पोर्टफोलियो में रखना है या नहीं रखना है, आपको अपने आप पता चल जाएगा कि ये स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रांग है कंपनी या नहीं है।
तो जब भी कोई IPO आता है, मैं सबसे पहले क्या कोशिश करता हूँ, मैं कंपनी की बैलेंस शीट को देखता हूँ कि बैलेंस शीट में सी ए जी आर ग्रोथ कितनी है, कंपाउंड ग्रोथ कितनी है उसके अंदर। अगर कंपाउंड ग्रोथ उसके अंदर एनुअल कंपाउंड ग्रोथ 15 से 20 परसेंट तक है तो मैं इस IPO में अप्लाई करता हूँ, अदरवाइज मैं थोड़ा वेट करता हूँ और एनालिसिस करता हूँ, मैं कंपनी का बिजनेस मॉडल को रीड करता हूँ और उसके बाद ये देखता हूँ और सब्सक्रिप्शन डाटा देखता हूँ कि कितना ओवर सब्सक्राइब हो रहा है ये IPO. और दूसरा तीसरी चीज, मैं उसका ग्रे मार्केट प्रीमियम चेक करता हूँ। अगर 30 परसेंट है ग्रे मार्केट प्रीमियम तभी मैं अप्लाई करता हूँ उस IPO में, अदरवाइज मैं उस IPO को छोड़ देता हूँ, उस IPO में मैं अप्लाई नहीं करता हूँ। तो इन सब बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपसे नुकसान होने की संभावना कम से कम रहेगी IPO के अंदर। और मैं ये कहूँगा कि आप टाइम टू टाइम जो स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में है उसके ऊपर एक नज़र बना के रखिए, उसके रिजल्ट ट्रैक कीजिए, उसके ऊपर टेक्निकल एनालिसिस कीजिए, फंडामेंटल एनालिसिस कीजिए, उसको वॉच कीजिए, कंपनी की रिपोर्ट्स को पढ़िए, इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन की रिपोर्ट होती है कंपनी की वेबसाइट पे आपको मिल जाएगी, उसमें कंपनी क्या कह रही है और कंपनी जो कह रही है क्या वो काम पूरा करके दिखा रही है, आप इस चीज़ को ऑब्जर्व कीजिए। आप जो जो बातें मैंने बताया, जो जो पॉइंट्स मैंने बताया, आप इस पे थोड़ा ध्यान दीजिए। आप इस पे ध्यान देंगे तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि ये स्टॉक IPO लिस्ट होने के बाद भी, जो नया IPO आता है उसके बाद Stock Market में लिस्ट होने के बाद भी क्या ये IPO, क्या ये स्टॉक अच्छा है, पोर्टफोलियो में रखने लायक है या नहीं है, आपको खुद पता चल जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।